गाईस, आज फिल्मी दुनिया में काम करने वाले हर कलाकार के लिए आसकर जीतना एक सपने जैसा होता है फिल्मी दुनिया के सबसे प्रतिष्टित आसकर अबार्ड की शुरुआत आज ही के दिन, यानि 16 में 1929 में होई थी इसकी शुरुआत करने का उद्देश था कि फिल्म इंडेस्टि में टैलेंटिक अलाकारों को सम्मान मिले कैलिफॉनिया के रूस्वेल्ट होटिल में पहली बार आसकर अबार्ड का आयोजन किया गया डिरेक्टर बिलियम बैल्विन की फिल्म, बिंग्स को बेस्ट फिल्म, एमिल जैनिंग्स को बेस्ट अक्टर और जैनिट गैनोर को बेस्ट अक्टर का अवार्ड मिला शुरुआत में इस अवार्ड को एकेडमी अवार्ड आफ मेरिट के नाम से जाना जाता था और 1939 में इसे बदल कर आस्कर कर दिया गया तो गाइस अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में